इस वक्त क्या नर्दीज है आपके परसन की चेक करने वाली हूं मैं टेरो कार्ट में तो चैनल को सस्क्राइब लाइक शेयर कमेंट्स जरूर कर लीजिए बैल आइकन को भी प्रेस कर लीजिएका नेक्स्ट नोटिफिकेशन के लिए यह जो रीडिंग में करने जा रही हूं इस वक्त जनरल कलेक्टिव टाइमलेस रीडिंग है जिसको सभी लोग देख सकते हैं यूनिवर्स से प्राइब करूंगी कि जो भी मेरे चैनल को सब्सक्राइब लाइक शेयर कमेंट्स करते हैं मेरे जो भी विवर्स हैं इश्वर करें उन्हें सफलता मिले और उनके लाइफ में एक प्रोग्रेस हो उनके पार्टनर से उनकी मुलाकात हो यह बहुत जाएदा करें में जिसमें आप दोनों के बीच में इस तरीके का इसे मेरे रिलेशनशनसिप यह इसभी होसकता है कि आप दोनों ही और व हो सबसे पहले देखेंगे कि आपके परसन की भावनाय आपको लेकर क्या कह रही है यूनिवर्स हमें क्या गाइट कर रहे हैं और इस वक्त आपके परसन की दिल में आपको लेकर ऐसा क्या है जो वो कहना चाहते हैं लेकिन नहीं कह पा रहे हैं यह कह भी रहे हैं तो आपको यकीन नहीं है चलें कार्ट से पूछेंगे काड हमें बताएंगे क्या है आप के परसन की दिल में आपने परसन का नाम जरूर ले लिजिए आक पूप earning को Mary कर belong to an a package अच्छे मैंसेजस निकल कर यहां पर मेरे को बार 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 कई बार हो गया है मेरे को यहां पर स्ट्रेस का मैसेज जो हुँ क्यों लगाताanor यह रहा है Sis मैसेज जो मुझे लगाताxis हो रहा है इसका मतलग है indifferent कि इसले पर अपने अपनी लाइफ में परिशान है ठीक है इनके लाइफ में कुछ ऐसी निगेटिव उड़ जाएं या कुछ ऐसी निगेटिव एनर्जीज हैं जिनकी बज़े से ये काफी ज़्यादा मेंटली स्ट्रेस ले रहे हैं ठीक है दूसरी चीज में यहां पर यह भी बोलूँगी कि इन पर्सन की एनर्जीज को देखकर ऐसा लग रहा है कि यह पर्सन अपने दिल का हाल आपसे कहना चाहते हैं इनके साथ आपका रिश्टा हो सकता है कि बहुत लंबे टाइम से रिश्टा हो इनके साथ आपका social media के through हो सकता है कि आप मिले हो एक ही place पर भी हो सकता है कि आप लोग working हो या फर एक ही same place पर आप रहते हो या कुछ kilometer के दूर के दाइरे में भी आप रहते हो लेकिन ये person इस वक्त काफी ज़्यादा stress में दिखाये दे रहे है इनके साथ आपका true love है ये भी चीज़ दिखाये दे रही है इनकी तरफ से जो उरजाए आपकी तरफ आ रही है वो उरजाए आपको sad कर रहे होंगे इस वक्त क्योंकि मैं यहाँ पर यह देख रही हूँ कि ये बहुत ज़्यादा परिशान है mentally stress में है है ना इनके feeling love है आपके लिए true love निकल कर आ रहा है twin flame connection आपके विच में निकल कर आ रहा है लेकिन इस वक्त है ना इन परसन की जो उरजा आपकी तरफ आ रही है वो उरजा आपको इनकी याद दिला रही है 24 hours हो सकता है कि आपके mind में आपके दिमाग में आपका partner रह रहा हो ठीके यह चीज़ यहां पर दिखायते रही है यह person आपसे शादी चाहते हैं प्योंकि इनकी energies को देखकर ऐसा लग रहा है कि जैसे इनके जीवन में काफी ज़्यादा प्रशानिया हैं काफी ज़्यादा मुस्किल हालात हैं हो सकता है कि financial काफी ज़्यादा problems हों कुछ ऐसी परिशानिया हों जिनको यह अंदर ही अंदर समेट रहे हों ठीक है अंदर ही अंदर छुपा रहे हों हाइड कर रहे हों लेकिन जब यह आपके साथ जुड़ते हैं यह आपको देखते हैं तो इनका मन करता है कि partner हो तो आपके सब्सक्राइब करें कि कहीं न कहीं इसा लगता है आपको देखकर कि आप ही जो है वह एक अच्छे लाइफ पार्टनर इनके बन सकते हो ठीक है इनको आपसे काफी उम्मीदे हैं इस वक्त अगर आप no-contact situation में हो तो कहीं न कहीं ऐसा हो सकता है कि यह person आपसे मिलना चाहते ह इनका मन किसी भी चीज में नहीं लग रहा है और इसी लिए stress में यह है ठीक है इनके और आपके वीच में marriage के chances बहुत ज़्यादा दिखाए दे रहे हैं अगर इन्होंने आपको commitment दिया है marriage का तो कहीं न कहीं यह आपको अपने पती या पतनी के रूप में देखते हैं मैं इ एक future का connection शो हो रहा है ठीक है यह पर्षन वर्गो सकते है साजिटेरियस हो सकते हैं capricorn हो सकते हैं यह person cancer हो सकते हैं हो सकता है किसी cancer capricorn से deal कर रहे हो एक्क्रे alt podr से कर रहे हो cancer हो सकता है पाइसिस हो सकता है इन स्कॉर्पी हो सकते हैं देखिए इस वक्त मैं आपके पर्सन की और आपकी दौनों के अनर्जी की बीच में कुछ ब्लैक अनर्जी को यहां पर देख रहे हूं इस अनर्जी की अकॉर्डिंग मुझे ऐसा लग रहा है कि कुछ ब्लैक अनर्जी आपके रिलेशनसिप में हैं ठीक है और कहीं न कहीं वो ब्लैक अनर्जी कुछ निगेटिव अनर्जी आपको और इनकी बीच में रियूनियन की अनर्जी को वीक कर रही हैं ठीक है क्योंकि अगर किसी भी एनर्जीज में चाहे कोई भी एनर्जीज क्यों ना हो चाहे आप किसी रिष्टे में हो या फिर आप किसी करियर में हो चाहे कुसी प्रोग्रेस में हो है ना चाहे आपकी लाइफ में खुशियों की बात ही क्यों ना कर ले अगर कोई भी निगेटिव और जा किसी की तरब से आ रही है नजर दोश है कोई ग्रहों का दोश है ठीक है या कोई ब्लैक एनर्जी किसी सेंडर के दोरा दी गई है तो वह प्रोग्रेस वही रिष्टा वह चीजें वहीं की वहीं रुक जाती है इस्टक हो जाती है और उससे क्या होता है उससे यह होता ह है कि आपकी अच्छी खासी चीजों में कहीं न कहीं कुछ रुकाबटें से आने लगती है ठीक है और हो सकता है कि इस वक्त जो मैं कार्ड में अनरजी देख रहे हूं कि आपके पार्टन ने आपको ब्लॉक किया हो या फिर यह भी हो सकता है कि आपके औरनके बिश में no contact situation हो है ना कुछ दिन बात होती है एक दो दिन बात होती है फिर पंदरा दिन बात नहीं होती है फिर हो सकता है कि एक दो मैसेजिस आ गए बात कर ली उस बात हो गई फिर पता चला बीस दिन पंदरा दिन दस दिन बात ही नहीं हुई तो यह on-off on-off situation अगर आप फिल कर रहे हो तो य आपके पार्टनर बाहर भी आना चाहते हैं ठीक है कि यह परसन आपसे मुहपत तो बहुत करते हैं लेकिन अपने चीज़ों को हाइड करते हैं मैं एक चीज़ यहां पर यह बोलूंगी इस वक्त भी जो अनर्जीज आ रही है यह आ रही है कि यह शोशल मीडिया के थ्रू आपको बहुत ज़्यदा सर्च कर रहे हैं अगर इन्होंने सामने से आपको ब्लॉक किया है इन परसन की नजरें पूरी आपके ऊपर हैं अगर आप किसी एक जगे पर काम करते हूं वर्किंग प्लेस एक हो आपका या फिर आप श यह मुझे सामने से आवइड कर रहे हैं जो इसा नहीं है यहां पर ईकार्ड में कह रहे हैं कि आपके पार्टनर की जो नजरें हैं इनर्जीज़ को पूरे आपकी उपर हैं तो कि वो कभी भी नहीं देख सकते कि आपकी और पसंद करें किसी और की साथ connect हो जाएं या फिर कुछ भी है ना तो उनके पूरी नजरें आपकी उपर है और जब उनको यह महसूस होता है जब उनको यह पता चलता है कि आप उनको miss कर रहे हो आप उनको याद कर रहे हो no context situation में आप काफी जादा sad हो रहे हो है ना आप पर रिशान हो रहे हो या फिर आप तो उनको कही न कहीं ऐसा लगता है कि भाई मेरी कितनी importance है है ना मेरे बिना यह person मुझे कितना प्यार करता है मेरे बिना यह person कितना जाधा केला हो गया feeling alone तो इन्हें इस बात की तसलिह होती है कि शायद आप इनके और अब आना भी चाहते हैं लेकिन इस वक्त कुछ black energies हो सकती है जो जब भी आप मिलते हो एक दूसरे से है ना उस वक्त ये black energies आपको दोड़ती हैं दूर कर देती हैं ठीक है तो यहां पर अपने रिष्टे को बचाईए आपके रिष्टे में ऐसी चीज़ें आफ्टर black energy जब आ आपके relationship में एक positive energy center होगी और जो खुशियां आप चाहते हो वह पूरी तरीके से आपके रिष्टे में लौट आएंगी ऐसा में यहां पर देख रही हो ठीक है कुछ और कार्ट्स भी ले लेती हैं यह bottom of the card मुझे बारबर देख रहा है और यहां पर लिखा हुआ है वह पाएंगे move on करना इनके बसकी बात नहीं है ठीक है और यह person आप पूरी तरीके से आपकी साथ एक अच्छा रिष्टा चाहते हैं ठीक है लेकिन यह थोड़े जिद्दी सभाब के person है थोड़े जिद्दी है ठीक है थोड़े जिद्दी भी है और थोड़ा सा इनकी life में बह स्ट्रेस दे रही है नाराज बहुत जल्दी हो जाते हैं गुस्सा जादा होने लगे हैं आजकल बहुत जादा मोड़ी भी आपके person हो रहे हैं यहां पर पैंटिकल है ठीक है तो फाइव पैंटिकल है वर्गो कप्रिकॉन साजिटेरियस विल अप पर्चून है वर्गो मेश कैंसर सिंग तोला यह राशियां यहां पर दिख रही है जस्टिस का काड यूनिवर्स की साइट से ठीक है वैंट की एक स्ट्रॉंग रिलेशन्सिप को रिप्रेजेंट कर रहे हैं ऐसा लग रहा है इन काड्स को देखकर इन आन्जिस को देखकर कि बहुत जल्द इनक को यह भी बोलूगी कुछ मैसिकल अरदीज हो सकती है जो कि आपके रिष्टे को पूरी तरिके से खराब कर रही है क्योंकि जब आपके रिष्टे में एक प्याटी दिख रही है आपके रिलेशन्सिप में कहीं न कहीं सोल कनेक्शन दिखाए दे रहा है दैन उसके बाद भ से थुरू आप बात कर सकते हैं आप मेरा नंबर नोट कर लीजिए नंबर है 9540119650 सिर्फ और सिर्फ यही नंबर मेरा है नो इंस्टाग्राम नो फेस्बॉक दिहान रखें सिर्फ यही नंबर जो नंबर मैंने बोला है तो यहां पर आपके परसन का जो मैसेज आया हुआ है वह काफी जदा पॉजिट्रिव है और इस मैसेज को देखकर लग रहा है कि पक्का अपलोड़नों के बीश में ट्यून फिल्म कनेक्शन है और फ्यूचर आपका सेफ है तो गाइस आई होप सो कनेक्ट की होगी बेस्टिंग एंड टेक केर बाए बाए